हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Gyan Panchayat में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रेशर एंड डेंसिटी। आज के इस टॉपिक में हम जानेंगे कि प्रेशर क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, लिक्विड प्रेशर क्या होता है, डेंसिटी क्या होती है, लिक्विड डेंसिटी क्या होती है और भी बहुत कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। प्रेशर यानी कि दाब। दाब की सतह के लंबवत लगने वाले उस बल के बराबर होता है जो सतह के एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत हो, अर्थात सतह पर लगने वाला दाब उस सतह पर लगाए गए बल तथा सतह के क्षेत्रफल के अनुपात के बराबर होता है। यह एक अदिश राशि है, इसे P से व्यक्त करते हैं। P is equal to F by A होता है, जहां P सतह पर लगने वाला दाब है, F सतह के लंबवत लगने वाला यानी कि परपेंडिकुलर लगने वाला फोर्स है, A सतह का पृष्ठीय क्षेत्रफल है यानी कि सतह का एरिया है। दाब के सूत्र से यह स्पष्ट है कि क्षेत्रफल कम होने से दाब अधिक होगा तथा क्षेत्रफल अधिक होने पर दाब कम होता है। अगर हम उदाहरण के तौर पर बात करें तो मोटी सुई की तुलना में पतली सुई शरीर की चमड़ी में घुस जाती है, क्योंकि पतली सुई का क्षेत्रफल कम होता है, जिससे वो अधिक दाब लगा सकती है, जिससे पतली सुई चमड़ी में आसानी से घुस जाती है। अब बात करते हैं इसके मात्रक के बारे में। दाब का एसआई मात्रक पास्कल है। एक पास्कल दाब एक न्यूटन के बल को इकाई क्षेत्रफल पर आरोपित करने पर उत्पन्न होता है। एक पास्कल बराबर होता है one into ten to the power minus five bar. इसे पी ए से दर्शाते हैं। वायुमंडलीय दाब यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर। पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए आवरण को वायुमंडल कहते हैं। अतः वायुमंडलीय दाब उस दाब के बराबर होता है जो वायुमंडल के द्वारा पृथ्वी की सतह पर आरोपित किया जाता है। वायुमंडलीय दाब का मान एक सेंटीमीटर ऊंचे पारे के स्तंभ द्वारा लगाए गए दाब के बराबर होता है, जिसका पृथ्वी के सतह पर मान 760 एम एम एच जी होता है। वायुमंडलीय दाब के जरूरी मात्रक एक न्यूटन बराबर होता है एक पास्कल। वायुमंडल दाब को एटीएम से व्यक्त किया जाता है। एक एटीएम बराबर होता है 1.013 पास्कल। पी वायुमंडल दाब का मात्रक है। वायुमंडल दाब का मात्रक बार अथवा मिली बार होता है। One torr is equal to one milli bar is equal to one three three point eight pascal. मानक वायुमंडलीय दाब का मान माध्य समुद्र तल पर वायु के द्वारा लगाए गए दाब के बराबर होता है, जिसका मान 101325 पास्कल होता है। वायुमंडल दाब का मापन मैनोमीटर नामक उपकरण द्वारा किया जाता है। ऊपर की ओर जाने पर 1000 फुट ऊपर जाने पर एक इंच पारे के स्तंभ के बराबर दाब में वृद्धि होती है। चलिए बात करते हैं वायुमंडल दाब के कुछ प्रमुख उदाहरण के बारे में।
वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही इसलिए रिसने लगती है क्योंकि ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब का मान कम हो जाता है, जिससे कम दाब होने के कारण पेन के अंदर भरी स्याही बाहर निकलने लगती है। वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण पर्वतारोही तथा उच्च रक्तचाप से पीड़ित व्यक्तियों को ऊंचाई पर जाने पर उनकी नाक से खून निकलने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वायुमंडलीय दाब का मान शरीर के रक्तचाप से कम हो जाता है, जिससे खून उच्च दाब से निम्न दाब की ओर प्रवाहित होने लगता है। द्रव दाब यानी कि लिक्विड pressure. लिक्विड के अंदर किसी भी बिंदु पर प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को लिक्विड pressure कहते हैं। किसी बिंदु पर लिक्विड का pressure भी वायुमंडल दाब की तरह सभी दिशाओं में समान रूप से लगता है। लिक्विड pressure का मान लिक्विड के घनत्व यानी कि density, सतह की गहराई यानी कि डेप्थ तथा गुरुत्व त्वरण पर निर्भर करता है यानी कि स्मॉल जी, परंतु वह वस्तु की आकृति पर निर्भर नहीं करता। P is equal to rho G H, जहाँ P liquid pressure को इंडिकेट करता है, G गुरुत्व त्वरण को, H द्रव की सतह से वस्तु की गहराई को यानी कि लिक्विड के डेप्थ को, और रो density को। अब बात करते हैं density की, कि density क्या होता है यानी कि घनत्व। किसी पदार्थ का घनत्व उसके एकांक आयतन के द्रव्यमान को उसका घनत्व कहते हैं। यह उस वस्तु के द्रव्यमान और आयतन का अनुपात होता है। यह एक अदिश राशि है। इसे रो से प्रदर्शित कराते हैं। Rho is equal to mass by volume यानी कि एम बाई we. यहाँ पर एम पदार्थ का द्रव्यमान है, वी पदार्थ का आयतन है, रो पदार्थ का घनत्व है। घनत्व का एसआई मात्रक किलो पर मीटर क्यूब होता है। पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस तापमान पर अधिकतम एक हज़ार किलोग्राम होता है। आपेक्षिक घनत्व यानी कि relative density. जल के सापेक्ष किसी वस्तु का घनत्व उसका आपेक्षिक घनत्व कहलाता है। किसी पदार्थ का घनत्व और चार डिग्री सेल्सियस तापमान पर जल के घनत्व का अनुपात को उस पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व कहते हैं यानी कि relative density कहते हैं। यह एक मात्रकहीन राशि है क्योंकि यह दो घनत्वों का अनुपात होती है। आपेक्षिक घनत्व is equal to पदार्थ का घनत्व बटा चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व है। इसका मान हमेशा धनात्मक होता है तथा आपेक्षिक घनत्व को विशिष्ट गुरुत्व भी कहते हैं। उत्प्लावन बल। उत्प्लावन बल उस बल को कहा जाता है जो कि पानी में डूबी हुई वस्तु के द्वारा महसूस किया जाता है। इस प्रकार जब किसी ठोस वस्तु को किसी द्रव में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबाया जाता है तो वह ऊपर की ओर एक बल का अनुभव करती है, जिसे उत्प्लावन बल कहा जाता है। इसी प्रकार किसी गैस अथवा द्रव के द्वारा किसी वस्तु पर ऊपर की ओर बल लगने की प्रवृत्ति उत्प्लावकता कहलाती है। उत्प्लावन बल के कारण द्रव में डूबी वस्तु का भार उसके वास्तविक भार से कम प्रतीत होता है और वस्तु हल्की प्रतीत होती है।
उत्प्लावन बल का मान निम्न बातों पर निर्भर करता है, जिसमें पहला है द्रव के घनत्व पर, यानी कि लिक्विड के density पर। उत्प्लावन बल का मान द्रव के घनत्व के समानुपाती होता है, अर्थात यदि किसी द्रव का घनत्व अधिक हो तो उत्प्लावन बल का मान अधिक होगा, यदि द्रव का घनत्व कम है तो उत्प्लावन बल का मान भी कम हो जाता है। दूसरा, वस्तु के आयतन पर। उत्प्लावन बल का मान द्रव में डुबोई जाने वाली वस्तु के आयतन पर भी निर्भर करता है। यदि वस्तु का आयतन अधिक है तो उसके द्रव का अधिक भार विस्थापित किया जाएगा, जिसके कारण वस्तु पर लगने वाले उत्प्लावन बल का मान भी अधिक होगा। जबकि यदि वस्तु का आयतन कम हो तो वस्तु पर लगने वाले उत्प्लावन बल का मान भी कम होगा। तैरती हुई वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के गुरुत्व केंद्र को उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। जब तैरने वाली वस्तु अस्थायी संतुलन में होती है तो उत्प्लावन केंद्र व वस्तु का गुरुत्व केंद्र दोनों एक ही ऊर्ध्वाधर रेखा पर स्थित होते हैं। आर्किमिडीज का सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ आर्किमिडीज। आर्किमिडीज एक ग्रीक वैज्ञानिक थे जिन्होंने द्रवों के बारे में विस्तृत अध्ययन किया था तथा कुछ नियम प्रतिपादित किए। आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार जब किसी ठोस वस्तु को किसी द्रव में यानी कि लिक्विड में पूर्णतः अथवा आंशिक रूप से डुबाया जाता है तो वस्तु के भार में कुछ कमी आती है। वस्तु के भार में होने वाली यह कमी उस वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। यह आर्किमिडीज का सिद्धांत कहलाता है। आर्किमिडीज के सिद्धांत को उत्प्लावन का नियम भी कहते हैं। इस प्रकार उत्प्लावन बल बराबर भार में आभासी कमी बराबर हटाए गए द्रव का भार। आर्किमिडीज के सिद्धांत के उपयोग। आर्किमिडीज के सिद्धांत का उपयोग करके पनडुब्बियों का निर्माण किया जाता है। पनडुब्बियां प्लावन बल के नियम आर्किमिडीज के सिद्धांत पर कार्य करती है। द्रव घनत्व मापी भी आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित होता है। इसकी सहायता से द्रवों का विशिष्ट गुरुत्व मापा जाता है। लैक्टोमीटर भी एक प्रकार का हाइड्रोमीटर होता है जो आर्किमिडीज के सिद्धांत पर कार्य करता है। लैक्टोमीटर की सहायता से दूध में मिलावट, दूध की शुद्धता ज्ञात की जाती है। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक यहीं समाप्त होता है। हमने आज के टॉपिक का नोट्स हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप चाहें तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको किसी टॉपिक या विषय के बारे में और जानना है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।